नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल Niki Associates पर। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, क्योंकि आप सभी के लिए बेहद शानदार प्रॉपर्टी मैं लाता रहता हूं और लाता रहूंगा इस चैनल पर। सबसे पहले आज की जो प्रॉपर्टी की हम बात करने वाले हैं दोस्तों, तो ये हमारा Duplex House रहने वाला है। साथ ही अच्छी कनेक्टिविटी आपको मिलती है, अच्छी लोकेशन मिलती है, रजिस्टर्ड प्रॉपर्टी रहने वाली है। और साथ ही स्कूल्स की बात करें तो 500 मीटर के दायरे में आपको यहाँ पर प्राइवेट और सरकारी स्कूल देखने को मिल जाते हैं दोस्तों। पार्क फैसिलिटी की बात करें तो यहाँ से आपको द्वारका की कनेक्टिविटी मिलने वाली है दोस्तों। द्वारका में आपको काफ़ी सारे यहाँ पर पार्क देखने को मिल जाते हैं। बेहद शानदार हाउस लाया हूँ। हाउस की बात करें तो 27 गज में हमारा ये हाउस रहने वाला है और गृह प्रवेश करना है, हर सामान नया होना चाहिए ना, तो सारा का सारा सामान आपको नया इस हाउस के साथ मिलने वाला है। चाहे वो एसी की बात हो, चाहे वो फ्रिज की बात हो, चाहे डबल बेड की बात हो, जितना ज़रूरत का सामान एक घर में लगता है ना दोस्तों, तो सारा का सारा वो आपको यहाँ पर मिलने वाला है। तो काफ़ी अच्छा घर में आप सभी के लिए दोस्तों लेकर आया हूँ। फुल्ली फर्निश्ड हाउस रहने वाला है। एक बार फिर से बता दूं, रजिस्टर्ड प्रॉपर्टी है, लोन आप इस पर 85% तक करवा सकते हैं। 10 फुट की अच्छी गली रहने वाली है। गली में सारी की सारी फैसिलिटीज़ आपको यहाँ पर मिलती है, चाहे वो आईजीएल कनेक्शन की बात हो, चाहे सीवर लाइन की बात हो, चाहे पक्की रोड और साथ में समर सीवर प्लस मीठा पानी आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाला है। मेन रोड की दूरी यहाँ से डेढ़ किलोमीटर की रहने वाली है दोस्तों। द्वारका मोड़ मेट्रो स्टेशन काफ़ी पास आपको यहाँ से मिलता है। लगभग अगर हम बात करूँ तो डेढ़ किलोमीटर की दूरी पर आपको यहाँ पर द्वारका मोड़ मेट्रो स्टेशन देखने को मिलने वाला है। तो आइए आपको घर का टूर कराते हैं, उसके बाद पूरी डिटेल वीडियो आप मेरे साथ देखने वाले हैं इस घर की। तो दोस्तों हम आ चुके हैं इस मकान के फ्रंट एलिवेशन पर। सबसे पहले अगर फ्रंट एलिवेशन की बात करें दोस्तों, आप देख सकते हैं डुप्लेक्स हाउस है, दो मंजिल बना बनाया मकान आपको यहाँ पर मिलने वाला है। साथ ही जैसे कि मैंने कहा था आपको सारे के सारे कनेक्शन यहाँ पर मिलते हैं दोस्तों। आईजीएल की पाइपलाइन हमारे यहाँ पर आ रखी है, आप अपना मकान लेते के साथ ही अप्लाई कर सकते हैं और आईजीएल का कनेक्शन अपने घर में लगवा सकते हैं दोस्तों। सीवर लाइन प्रॉपर तरीके से आपको यहाँ पर मिलती है। साथ में बीएसईएस राजधानी की तरफ से आपको एक जो बिजली का मीटर है वो हम आपको यहाँ पर लगाकर देने वाले हैं। फ्रंट एलिवेशन में टाइल्स की बात करूँ तो ब्लैक एंड वाइट कलर की टाइल्स का बेहद शानदार काम आपको यहाँ पर मिलता है। और स्टेयर्स एरिया पे प्रॉपर विंडो एरिया आपको यहाँ पर मिल जाता है, जिससे आपके मकान में वेंटिलेशन हवा जो है वो बनी रहेगी दोस्तों, कोई भी आपको ऐसा नहीं लगेगा कि घुमस वगैरह आपको आपके घर में हो रही है। दोस्तों 10 फीट की अच्छी गली आपको यहाँ पर मिलने वाली है अपने घर के बाहर। अगर आपके पास टू व्हीलर है तो आप अपना बड़े आराम से यहाँ पर लगा सकते हैं। साथ ही आप देख सकते हैं प्रॉपर आप पर यहाँ पर आपको एक चौकी बनाकर दी है, यहाँ पर आप अपना प्लांट्स वगैरह रख सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो शाम को अपने घर के बाहर बड़े आराम से दोस्तों आप बैठ सकते हैं। साथ ही एक रैंप हमने प्रॉपर तरीके से आपको इस घर के अंदर बना कर दिया है, आप देख सकते हैं। अपनी बाइक वगैरह अगर घर के अंदर आपको लगानी है तो वो भी आप कर सकते हैं दोस्तों। लगभग मेन रोड से हमारा जो मकान है वो ढाई से तीन फुट उठा हुआ मकान आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाला है। साथ ही दो इजी स्टेप आपको यहाँ पर मिलते हैं अपने घर के अंदर आने के लिए। एक अच्छा आयरन डोर आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाला है दोस्तों, काफ़ी हैवी क्वालिटी का आपको ये मिलने वाला है। और एंटर होते ही हमारे मकान में जो आपको एरिया देखने को मिलने वाला है दोस्तों, पैसेज कम आपको पार्किंग एरिया यहाँ पर देखने को मिल जाता है। साथ में एंट्रेंस की बात करूँ तो बेहद शानदार खूबसूरत एंट्रेंस आपको यहाँ पर हमने दी है। फोर सीलिंग का बेहद शानदार काम आपको यहाँ पर मिलने वाला है। एंटर होते ही हमारे राइट साइड में आपको वॉशरूम देखने को मिलता है और लेफ्ट हैंड साइड में पूरे के पूरे घर का एमसीबी बॉक्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। दोस्तों वॉशरूम में हमारा ये अंडर कंस्ट्रक्शन जो है ये मकान रहने वाला है। लगभग सारा का सारा काम हो चुका है, फाइव परसेंट काम रह रहा है, फिनिशिंग का काम रह रहा है, वो सब हम आपको यहाँ पर करके देंगे दोस्तों। इंग्लिश सीट की फिटिंग आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाली है वॉशरूम में एंड टू एंड तक। टाइल्स का बेहद शानदार काम आपको करके दिया है। टैप्स सारे के सारे हम यहाँ पर आपको लगा कर देने वाले हैं। आपको शावर, टैप सब कुछ आपको लगा हुआ यहाँ पर मिलेगा। इंग्लिश सीट की फिटिंग आपको देखने को मिलने वाली है। यहाँ पर ही स्टेयर्स के नीचे आपको यहाँ पर मोटर लगाने की जगह भी देखने को मिल जाती है दोस्तों। साथ ही आपको इस साइड हमारा स्टेयर्स एरिया देखने को मिलता है। उसी के साथ में हमें यहाँ पर मॉड्यूलर किचन देखने को मिलती है। अभी यहाँ पर काम चल रहा है दोस्तों, काम को अनदेखा करते हुए करते हुए आप देख सकते हैं बेहद शानदार। आप अगर आप चाहें तो अगर विजिट पे आते हैं अगले संडे तक, अगर अगर इसकी सरमाइका नहीं लगी होगी तो आप अपने हिसाब से इस पर अपने पसंद की सरमाइका दोस्तों लगवा सकते हैं। मॉड्यूलर किचन है, बेहद शानदार कैबिनेट्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। काफ़ी अच्छा साइज आपको यहाँ पर कैबिनेट्स में देखने को मिल जाता है। नीचे के आप देख सकते हैं स्टोरेज आप देख सकते हैं, बेहद शानदार स्टोरेज आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं दोस्तों। अभी मैं खोल के इसलिए नहीं दिखा सकता क्योंकि यहाँ पर प्रॉपर तरीके से लॉक करे गए हैं, यहाँ पर कील लगा रखे हैं क्योंकि सरमाइका लगना इस पर बाकी है। और बेहद शानदार जो हमने बोर्ड यूज़ कर रहे हैं, बेहद शानदार बोर्ड आपको यहाँ पर हम लगा कर देने वाले हैं। नीचे के कैबिनेट्स की बात करूँ तो बेहद शानदार कैबिनेट्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। साउंडलेस सिंक हमने यहाँ पर आपको लगा कर दी है। उसी के साथ में टाइल्स आप देख सकते हैं, बेहद शानदार टाइल आपको यहाँ पर वर्क मिल जाता है पूरे के पूरे किचन में।
साथ में ही आप देख सकते हैं यहाँ पर अच्छे अच्छे जो हमारे स्विचेस हैं वो आपको मिल जाते हैं, 16 एम्पियर और 20 एम्पियर स्विचेस मिल जाते हैं। अगर आपको माइक्रोवेव यूज़ करना है, मिक्सर जूसर कुछ भी यूज़ करना है तो हैवी स्विचेस हमने यहाँ पर दिए हैं आपको। फोर सीलिंग आप देख सकते हैं एंटर से लेके हमारी किचन तक आ रही है। उसके साथ में फोर सीलिंग के साथ साथ पीओपी की जो पट्टियाँ हमने बनाई है बहुत अट्रैक्टिव लुक दे रही हैं आपकी किचन को और एंट्रेंस एरिया को। दोस्तों यहाँ पर हमारा ये बेडरूम रहने वाला है। दोस्तों आपको एक छः बाय छः का बेड जो है हम यहाँ पर अपनी तरफ से लगाकर देने वाले हैं। साथ में अच्छी तरीके से कुल्टिंग वर्क भी हम आपको यहाँ पर करके देंगे। साथ में अलमीरा आप देख सकते हैं प्रॉपर काफ़ी अच्छी एल टाइप की अलमीरा हमने आपको यहाँ पर बनाकर दिया दोस्तों। छः बाय छः का बेड देने के बाद आप देख सकते हैं पिंक कलर का यहाँ पर पूरे के पूरे वॉल पर हमने यहाँ पर जो है पेंट आपको करवा कर दिया है। ये जो हमारी वॉल है इसीलिए खाली है क्योंकि थ्री डी कस्टमाइज वॉलपेपर हम आपको यहाँ पर लगा कर देने वाले हैं दोस्तों। यहाँ पर आपका ड्रेसिंग टेबल प्लस आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा अलमीरा स्पेस आपको यहाँ पर हम क्रिएट करके देंगे। सामने की तरफ छः बाय छः का बेड लग जाएगा, उसके सामने एक अच्छा एलईडी पैनल हमने आपको यहाँ पर दोस्तों दिया है। आप यहाँ पर बड़े से बड़ा जो अपना टीवी है वो बड़े आराम से दोस्तों यहाँ पर लगा सकते हैं। नीचे अगर आप डेकोरेटिव आइटम्स अपने रखना चाहें तो वो भी आप बड़े आराम से यहाँ पर रख सकते हैं। साथ ही अगर मैं बात करूँ यहाँ पर फोर सीलिंग के काम की तो आप देख सकते हैं बेहद शानदार फोर सीलिंग का काम आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। और डायमेंशन की बात करूँ इस कमरे की तो लगभग आपको यहाँ पर साढ़े नौ बाय बारह का ये बेडरूम जो है देखने को मिल जाता है। और जो हम आपको डोर्स यहाँ पर लगा कर देंगे काफ़ी अच्छी क्वालिटी के डोर्स हम आपको यहाँ पर लगा कर देने वाले हैं। साथ ही स्प्लिट एसी लगाने की यहाँ पर आपको पाइपलाइन प्लस यहाँ पर ड्रेनेज पॉइंट सब कुछ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है दोस्तों। तो आइए चलते हैं अपने फर्स्ट फ्लोर पर और आपको फर्स्ट फ्लोर भी एक्सप्लोर कराते हैं दोस्तों। आइए, स्टेयर्स एरिया जो है हमारा काफ़ी कंफर्टेबल रहने वाला है दोस्तों। यहाँ पर अगर आप चाहें तो अपना इन्वर्टर वगैरह भी दोस्तों रख सकते हैं। एक फ्री स्पेस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। और जो हमारा स्टेयर्स एरिया जो क्रिएट हुआ है, जैसे कि मैंने आपको कहा था, आपको यहाँ पर विंडो देखने को मिल जाती है। बेहद शानदार इस विंडो का एक तो फ़ायदा है कि आप जो घर में है वो हवा आती जाती रहेगी और उसी के साथ में जो रोशन, एक तरीके से रोशनी है जो आपके घर में यहाँ पर रहने वाली है। नॉर्थ फेसिंग ये हाउस दोस्तों प्रॉपर तरीके से रहने वाला है। आपको मैं ये दिशा भी बता दूं। और आ चुके हैं हम अपने फर्स्ट फ्लोर पर। फर्स्ट फ्लोर आप देख सकते हैं जो हमारी एंट्रेंस है वो ईस्ट वेस्ट फेसिंग में दोस्तों रहने वाली है। ऊपर आते ही जो हमें स्पेस देखने को मिलता है, सबसे पहले हमें यहाँ पर एक बिग साइज़ का वॉशरूम देखने को मिल जाता है। काफ़ी अच्छा अभी काम चल रहा है इसमें। काम होने के बाद बेहद शानदार आपको यहाँ पर ये जो वॉशरूम है हम क्रिएट करके देने वाले हैं। प्रॉपर तरीके से डिवाइडर आपको मिलता है, शावर एरिया हम यहाँ पर आपको करके देंगे और टैप्स वगैरह सब कुछ आपको यहाँ पर हम लगा कर देने वाले हैं। उसी के साथ में जो हमें एरिया देखने को मिलता है वो हमारा बैल्कनी एरिया देखने को मिलता है। यहाँ पर हम आपको एसएस की रीलिंग प्लस आप देख सकते हैं, अगर बाहर के मैं बात करूं तो यहाँ पर काफ़ी सारे Builder Flats ही बने हुए हैं दोस्तों। तो बेहद अच्छी लोकेशन में आपके लिए ये जो हाउस है हम लेकर आए हैं। साथ में आप देख सकते हैं बहुत अच्छा आपको यहाँ पर जो है फोर सीलिंग का वर्क देखने को मिल जाता है। और हम आ चुके हैं अपने नेक्स्ट बेडरूम में दोस्तों। ये हमारा फर्स्ट फ्लोर का बेडरूम रहने वाला है। सेम जैसे नीचे काम था वैसे ही ऊपर आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाला है। यहाँ पर भी आपको डबल बेड लगा कर देने वाले हैं दोस्तों। साथ में एल टाइप की अलमीरा आपको अच्छे तरीके की मिलती है और इस तरफ सेम आपको टीवी पैनल देखने को मिल जाता है। जो रूम का डायमेंशन है वो सेम रहने वाला है जैसे कि नीचे था। बेहद शानदार स्पेस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। स्प्लिट एसी आप यहाँ पर भी लगा सकते हैं। फोर सीलिंग का वर्क आप देख सकते हैं, बेहद शानदार फोर सीलिंग का वर्क आपको यहाँ पर भी देखने को मिल जाता है। जैसा कि आपने हमारा ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर एक्सप्लोर करा दोस्तों, आशा करता हूँ आप सभी को बेहद अच्छा ये हाउस जो है लगा होगा। आइए आपको लेकर चलते हैं इसके रूफ पर और रूफ भी आपको प्रॉपर तरीके से हम विजिट कराते हैं दोस्तों। जो हमारे स्टेयर्स के स्टेप हैं वो काफ़ी कंफर्टेबल आपको यहाँ पर मिलते हैं। एसएस की रीलिंग आपको यहाँ पर स्टार्टिंग टू एंड तक हम आपको लगाकर देने वाले हैं। आप देख सकते हैं बेहद शानदार रोशनी आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाली है हमारे रोशनदान की वजह से। और आ चुके हैं हम अपनी रूफ के एंट्रेंस पर। रूफ के एंट्रेंस पर एक सॉलिड डोर आपको यहाँ पर देखने को मिलता है जो कि आयरन का है। और आप इस घर को चार मंजिल तक दोस्तों बना सकते हैं, क्योंकि अपन क्योंकि अपना jad se makan ये दोस्तों रहने वाला है। साथ ही आप देख सकते हैं प्रॉपर टाइल्स वर्क हमने यहाँ पर आपको रूफ के एरिया पर भी दोस्तों कर कर दिया है। साथ में जो आपके के एसी के आउटर्स हैं दोस्तों वो यहाँ पर लग जाएंगे। साथ में साढ़े पाँच सौ लीटर की टैंक आपको हम यहाँ पर लगा कर दे रहे हैं। जो भी फिटिंग है हमारी सारी ब्रांडेड फिटिंग आपको यहाँ पर देखने को मिलती है दोस्तों। दोनों ही मंजिल लेंटर पर बनी हुई है, रजिस्टर्ड प्रॉपर्टी है। चार मंजिल तक इस हाउस को आप बना सकते हैं। आसपास की लोकेशन बेहद शानदार आपको यहाँ पर मिलती है। बहुत अच्छा हाउस है। प्राइसिंग के लिए दिए गए नंबरों पर कॉल करें। फिर मिलता हूँ ऐसी किसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए आगे लेता हूँ आप सभी से नमस्कार, जय श्री राधे।